हेलो दोस्तों नमस्कार जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि मैं पहले पार्ट बन में बेसिक जानकारी दूँगा एड एडिशन सब्ट्रक्शन मल्टिप्रिकेशन एंड डिवाइड और फिर मैं जो दूसरा पार्ट बनाऊंगा उसमें मैं कि अधिक बताऊंगा कि मल्टिप्लाई अगर आपके क्योंकि एडिशन तो आपको नर्मल हर कोई कर सकता है फस्ट कर सकता है इतनी दिक्कत नहीं आती है टेडिशन में और टेट समस्यां कहां आती है समस्यां हमें आती है अगर मेरे पास की multiplication आजाए काफिन काुआ इस जहें में तोमिनेशन डिजित का टेडिक का हो तो अ मेसा मेने सामने आ जाती है तो उसको में दो मैथड़ बताऊंगा काफी सुटेवा ने बहुत ही कजब के मैथड़े हैं ठीक है उनको मैंने लिया है और बहुत ही सामधा ट्रिक से मैं बताऊंगा दो मैथड़ बताऊंगा कि मुल्टिप्लाई कि एजली कैसे सॉल्व किया जा सकता है मतलब आप दो से दस सेगंड में आप आंसल निकाल के रख दोगे अगर आपकी कैलकुलेशन फास्ट होगी तो आप सिर्फ दस से दस सेगंड दस से पंदरे मैक्जिमम हो सकती है इससे ज्यादा आप टाइम आपको लगेगा नहीं जो म अगर हम बात करें देखो है मेरे पास नंबर यह कुछ इनकी में अगर आप से पोछू कि बताएक बीमिनम इत्सका कितना प्र अचम इसका कितना होगा तो आप सायद थोड़ा ताम या एक मिनिमं तो लगी जाएगी ठीक है कितनी भी फास्ट होगी तो एगbs जानल हुदें तो भीनद बता हैं नहीं कि प्राइब दर्डाशम होंगे तो सब्सक्न आपक सबस्सक्राइख़ां कर नपिन जैसे मेरा पहले ही है यह बाला तो इसका अगर आप आंसर देना चाहें तो देदी जी नहीं तो इसका आंसर जो आएगा देखी आप करके देख सकते हैं इतना ही आंसर इसका आएगा इसका आंसर यह आएगा मतलब थोड़ा सा दिमाग थोड़ा सा प्रियोग किया वस्तों और आप को तुरंथी में आंसर निकाल के दे दिए अब इसके देखी इसके दो मैथड में बताऊंगा एक मैथड है हमारा जापनीश ट्रक है जिसे बोलते हैं जापनीश बारी ट्रिक एक मेथड बताऊंगा कि मल्टीप्लिकेशन मतलब आपस में संख्या को मिल्टीप्लाई कैसे करते चले चानगे और एडिशन कैसे करते चостоतम है जलो शुरू करते हैं आप लगи रहता है आपमें किरम से एक कर इक करना स्टार्ट करते हैं कि जो जापनीस ट्रिक है मैं बाद में बताउँगा ठीक है पहले मैं आपको थोड़ा सा ऐसा बता देता हूं जो उसे लिखेंगे नोट करेंगे नहीं जो बड़ी संखिया होगी है तो जादा अच्छा रहता है ठीक है छोटे भी लेख देऊंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं मैंद लिछ के बहुता है बड़ी मेने जिसके जद्धी हों गए वह बड़ी संखिया होती है तो अभी यह है यह भी है bac right तो मैंने क्या बताया था कि इस्थानी माने के सामने इस्थानी माने लिख दिजिए तो 46 है तो यह 1 है यह दाहिये तो इस्थानी पर इमने क्या लिखा six लिखा four अब इनके आंगी कोई value है नहीं तो हमने क्या माल लिए zero है अब समझते जाना मेरी बात को अब मैंने क्या किया देखिए हम हमेशा जब भी सौर्ट ट्रिक अप्लाई करेंगे तो क्या करेंगे कि दाइं तरफ से बाइं तरफ जाएंगे और एक चेन बनाते हुए जाएंगे मतलब जो कह सकते हैं कि एक तरह से जैसे कड़ियां यह आपस में जुड़ी होती है जैसे ऐसे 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 यह जो कड़ियां जुड़ी होती है तो हम क्या करेंगे यहां से स्टार्ट करेंगे और यहां तक आना मुझे कड़ियों को जोड़ते हुए देखे चले अब देखते हैं कैसे पहले मैंने क्या किया सिक्स का थ्री में करेंगे मतलब देखे जैसे मेरे पास कितनी संख्या हैं चार हैं तो एक दो तीन चार संख्या हैं मेरे पास नीचे भी हमारे पास चारी संख्याएं हैं, क्योंकि दो मैंने इदर कर लिए, ये मैंने कर लिए, मैं पहले क्या करूँगा, ये करूँगा, ठीक, फिर मैं इसका इसमे करूँगा, इसका इसमे करूँगा, ठीक, एड करूँगा, फिर मैं क्या करूँगा, इसका इसमे करूँगा, इसका इसमे तो भी एक कैसे को पहले पहले मेरे पास एक संख्या है तो एक संख्या के लिए हमने क्या किया जैसे क्या मैं उपर नीचे एक संख्या है यहाँ पर हम कुछ चीजें कर रहे हैं जिनके बेसेंस पर हम इसे बहुत ही जल्दी तो मैं शुरू रात में आपकी जानकारी के लिए थोड़ी सी चीजें बताते रहा हूं पहले एक संख्या है मेरे पास ऊपर नीचे तम मैंने किया तो ऊपर नीचे मल्टिप्लाई करेंगे अपेला अब मेरे पास दो स तो हम क्या करेंगे दो संख्यआ जब भी आ जाएंगे इस में करेंगे कैंची मल्टिप्लाई करेंगे और आपस मैं Radio करेंगे ठेक्र फिर मैं क्या करूंगा यह तो हो गया मेरा फास्ट फिर दो फिर मेरे पास तीन संख्या आएंगे क्योंकि ऐसा भी तो सकता तीन संख्या हो जाएं मेरे पास एक दो तीन तो हम क्या करेंगे पहले इसे फिर इसे फिर इसे और इन तीनों को जोड़ देंगे ठीक है और फिर मेर सकती है ना मेरे पास सिती बात स्वाब भी बात है तो हम क्या करेंगे इसको इससे मिलाएंगे इसको इससे मिलाएंगे और इसका multiply इससे करेंगे ठीक है यह multiply हो रहा है मेरे पास ठीक है तो हम क्या करें और इनका जो भी आएगा इसका इसके साथ जो multiply आएगा इसका इसका जो multiply आएगा इसका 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 इन सब क्या करेंगे आपस में मर्ज करतेंगे जोड़ देंगे पढ़ से ईडिजन कर देंगे पिर ऐसी पांच में कैया है जब मेरे पास अजैसे में क्लिसें कि उसकी होग पास्ट है हो एक फांस अ जानल होग इप सद्धा करा लाउंगा है कि इसका इसके साथ मटिपलाई वह ilा चीज इसका और इसका में और इन सब को क्या करेंगे जोड देंगे आपे चीज हमी चहनकारी होनी चाहए है और हमेशा बीजये i5 कि दर से चलेंगे दाई तरफ से चलेंगे मतलब इसके side हैंड से लेप्ट हैंड की दरफ चलेंगे अब देखिए अब स्टाइट करते हैं इस वाले को ठीक है कितनी जड़ तरही के से हमें इसे स्छोल को रखाते हैं आपको देखिए सबसे पहले मैंने क्या किया पहला इस टैप यह है तो मैंने फश्ट वाला उठाया यहां से यहां तक पहले मैंने क्या किया यह वाला इसे पेर बनाया था इसे अब मेरी बारी यह दो को पेर बनाने की ठीक है समझते या ना दो पेर बनाएंगे तो क्या करेंगे यहां पर तीन atroc login मतछ। ग्रियूझ यह थो हएं आस त्री और श्क्ष केर तो पहले मैंने एक को पीर बनायाँ अन्य था था मिल्टिप्लाइट गया तो अगया अम में कितना खेर बनाऊंगा दो पेर बनाऊंगा यह सीक्वेंस इस तरीके से चलेगा ऊपर से नीचे तक और यही से स्टार्ट होगा तो अम मैंने क्या किया दो को पीर बनाया इसे और इसे प्रेयर बना दिया तो मैं इसमें क्या करूंगा देखो इसका इसमें इसका इसमें करेंगे तो 36 तैसा च्छ चत्यस और बाराइग अड़तालिस और एक उनन्ञ चास नौ है कि कह रही कितनी वची हमारे पास फोड अब मेरे पास करें कितनी आ गई आम फूरा गए के इसको भी अटा दू अब मेरे बारी दो खम्पलेट अब तीसरे पर नम्र आ गया मेरे पास कि तीसरे तो आप मैं क्या करूंगा इन तीन को लूँगा एक कोश्टक में ठीक है तो हम क्या करेंगे 24 24 और जीरो जीरो का तीन में मल्लिप्ले करेंगे तो कितना हो जाएगा जीरो तो 24 यह हो गया और 24 24 यह होगा 24 48 48 और चार कितना होगा 52 का दो केरी करें अब क्या करूंगा चार को एक चार को लूद करा है तो तो क्या होका प्रण्य किस्का इसका इसके साथ इसके साथ तो क्या होगा आप देखो छ आपके 36 आप जीरो तो मतलब 3616 हम जोड़ देंगे 12 ठीक है और यहां पर चार रेक पाँच बावन हो जाएगा बावन और पाँच मेरे पास पहले से था तो कितना हो जाएगा सतावन थीजेए सतावन हो जाएगा सतावन एक भाइबची है साथ में अब देखिए आप देखे आएप मेरे बारी क्या करेंगे अब यहां से हम क्या करें कोष्टर को गठाना इस्टार्ट करतें यह तो complete हो गया यहां तक separate हो अब यहां से कि करके कम होता जाएगा अब यहां पर था मेरे पास अब यह कहां पर रहेगा हमारे पास अब यहां से की थी और अब मैं सुरुगात कहां से करूंगा तो देखिए अब मैं सुरुगात कहां से करूंगा यहां से यह वाला तो खतम होगा अब इतने इतने का मल्टिप्लाइ करेंगे तो कितनों जाएगा 24 जीरो और जीरो ठीक है तो मतलब 24 आएगा 24 और 5 कितनों होता है मेरे पास फ्र 1950 ना आगए मेरे पास ठीक एर skinny nine million लेदिया एक ना पूंग्रि ओगया मेरे पास और कंप्रेस होगा मतलब नधसरी बढ़ता जाएगा तो यहाँ पर आएगा तो प्रकित ही नोगिसल्ए रख भशचिक है जीरो जीरो और मेरे पस नहीं बनेगी तो मेरे पास एक ही लाइन में आंसर आ गया आ गया ना एक ही में मतलब जादर देखो मैं मुझे तो टाइम इसलिए यहां पर जादर लग रहा है क्यूंकि मैं आपको समझा रहा हूं का इन स्विकेंश को आप समझ ली यह ध्यान में रख लिजिए और अगर इने आपने ध्यान भर लिए तो यह तो ईजी वो जाएगा आपके लिए तो अभी हम आपको समझा रहे हैं इसलिए मुझे लग रहा है नहीं तो हम ना समझाएं तो तो मिनट में मतलब 15 से 10 से 15 अगर यह question नहीं समझ में आया तो कोई देखकत नहीं है आने और भी है उनको अभी समझते हैं लेखिए क्या किया अब देखो यहां पर यह वाला question ले लो तो इसमें मैंने क्या किए two four six यह वाली पहली लिख दी पहले ठीक है मैंने पहले बताया था बड़ी बाली लिख ठीक है अगर बड़ी नहीं लिखना चाहते है छोटी लिखना चाहते है छोटी भी लिखे तो कोई दिक्कत नहीं हमें ठीक है और फिर मैंने लिख दिया three six four six अब देखिए मेरे पास यह वाला column छूटा है तो मेरे पास है आपर वैलू कितनी है two four six अगर हमने यहां पर चीजी इसमें अपनाएंगे सबसे पहले पहले पहला कोलम हम इसे डो करेंगे चेदिया अठारा केरी बन फिर दोनों को एक साथ में तो बारा और च्छतिस है बारे और च्छतिस अड़तालिस त्रीक उनंचास नोग चाहरी केरी कितनी चाहर फिर तीन को लोगे छे अच्छ 34, 24, 24, 24, 44, 44, 54, 54, 45, ठीक, अरट, 5, बारे एक फिर मेरी बात और आघे बड़ेंगे तो इन्हें देङcohol यहां जोग त्यांड देन च्छतिकांड 43, 12, 16, यह हो जाएगा एड़ करेंगे 16, 8, 6, 14, ठीक है, 8 और 6, 14, 14, और 5, मतलब 14, और 5, 6, 64, मतलब 4, 64 और हाँ, ये 5 भी तो है मेरे पास, ठीक है, 64 और 5, 9, ठीक है, तो 69, 6 कह रही है मेरे पास, अब इधर आजाओ, ये कंप्लिट हो गया मेरा, अब इधर से आजाओ, 0, 24, और 8, 32, 32, 36, 38, 3, ठीक है, फिर और आगे आजाओ, 4, 12, 12, 13, 15, ठीक है, ये आंसर है मेरा, 15, 89, 88, ठीक है, आपको जड़ा सा टाइम लगा है, अगर आप प्रेक्टिस करें, तो आपको कती ही टाइम नहीं लगे, आप जैसे छोटे-छोटे कुश्चन है, ठीक है, अब इन में, ये तो बड़े-बाड़े हो गए, ये 5 बाला भी हो, 6 बाला भी हो, कोई दिक्कत नही है, ये सेक्टिस रहेगा इसका, ये समझ जाएगे, ठीक है, अब देखिये, मेरा कुश्चन है, ये बाला आप करेंगे, की सरा कुश्चन आप करेंगे, ठीक, यहाँ पर हम लिख दे रहे हैं सही से, अब जो भी हो, वेलू हमें पता नहीं है, मैंने रेंडम ली वेलू ये कर देना, या जो वाल वो पहले बेलू लिख दी है, अब इसे भी आप कर सकते हैं, बट्टे से देखो, दो वाला है, तो दो वाला देखो कैसे करते हैं, ये कर दिया है, ये चोविस, दो कहरी, फिर पूरे को लेंगे एक साथ, बार रहे, बार रहे और बार, चोविस, चशोविस, दो, हट, पूरे की, दो, दो कहरी ये छोड़ दी है, ये च्छह ओद दो आप, यह आप देखो, इसे कर के देख लेते हैं, क्या ही मेरा आंसर है, कंफरम है, चोविस, बार है, और दो, चवदै, बार है, ठीक है, और कहरी, बन, सब्सक्राइब करने में मुझे 10 से 15 से करने में मुझे वहीं पर 20 सेकंड लग रही है क्योंकि मुझे multiply करना है और वह चीज करना है एडिसन भी करना है इसमें साथ में एक साथ करते जा रहा हूं तो यह method आपके लिए काफी suitable है मैंने पहले ही बोला था आपको कि मेरा जो फर्ष्ट पार्ट होगा उसमें बेसिक क्लियर करूंगा और सेकंड पार्ट जो मैं बना लूँगा उसमें मैं सिर्फ concept मतलब एक तरह से तो यह मेरा दूसरा पार्ट है ठीक है तो इसमें हम यह चीज बता रहे हैं आपको इसी लिए चलो कि यह वाला अब रहे गया यह वाला भी यह वाला हम करा देते हैं ठीक है इस वाली वो तो कि यह अब इस वाले को क्या प्रया टू फूर शिक्स जीरो फिर टू फाइप जीरो घीरो मल्टिप्लाई ठीक है मतलब लगा दिया या नहीं लगाओ को अब इसे परेंगे हम तो पहले जीरो आएगा उसके बात में क्या करूँगा तीस, 0, हुआ है, तीन कहरी, फिर बीस, पिस और बारह, केतना होगा, वेस और बारह बारह बत्तिस, बत्तिस और तीन, 30, प्याटेस, तीन कहरी फिर हो गया, फिर मेरे पास धस, ठीक, दस और आठ अठारा अठारा वक्ती निकिस ठीक दो कहरी फिर यहां से श्टाट किया चार ठीक चार और दो छे ठीक इतना और कुछ बचा इधर करेंगे जीरो जीरो इतना ही आएगा आंसर मेरे पास अब देखिए इसे भी हम प्रूफ करते हैं प्रूफ हां मैं दो रहते हैं किया सका रहेंगे हैं प्रूफ के लिए अब मैंने में और आद देखिए अ क्या क्या कर लो मल्टिपलाई कर लो घीरो जीरो ठीक है घीक उइन सानल वान दूं ऐस तो कै री ठीक दॉक्यति जीरो वार है केरी बन आठीक नो ठीक है चार ठीक जीरो जीरो पांच ग्यारा पांच और छे एकसर पांच है सेमांसर आना है ठीक है तो और मैं एक कुशन दे दे रहा हूं अप लोगों को ठीक इसे भी करके लाना ठीक है चलो ठीक अब इन कुशनों को करना है ओके चलो ठीक है आज इतना ही फिर नेक्ट वीडियो और पार्ट थ्री आएगा जिसमें ओनली हम डिवाइड के बारे में बताएंगे ठीक है डिवाइड की सौटकट वी दीकैसे है कि एप्रॉक्सिमेट में वैलू कैसे निकाल सकते हैं जैसे आपके काफी एक्जाम बगए रहे हों उनमें काफी फायदे मन्द रहता है जैसे ऐसे एससी सीजियल एससी ने और चाहिए ठीक है या फिर बैंकिंग के कोई भी ए बैंगे हैं कि वेंधे अगली भी डियो जब भी हम पार्ट ठीक है डिवाइड वाली में जाते आपसे एक चीज़ और रह गई थी कि मैंने आपसे बॉला था कि में एक यापनी टेटिक बीटेविव अगनी पच्छाए तो तो बोला था कि मैं एक जापनीज तेक्निक काई उसके बारे में थोड़ी जानकारी दे रहे हैं तो कैसे界 करते हैं‍ jeux जापनीज bağ morality में हम संख्या उंकि świat वाले में कुछ नहीं कातरों करते हैं क्या करते है ग्राप ट्रो कैसे ही जैसे अमने ये वाली को एक संघ्या लीडी nagyon वाली ले чистे क्या ओबड़ी लेलो को दिकता नहीं तो मैंने क्या किया सबसे पहले शलम किने फिर में या एक फक्र तो नीचे थोड़ा सब गयाप कर के फोल आ रोकरती बन टू-3-4 ठीक है हो गई मेरे पास आप मेरे पास कितनी है थ्री थ्री लाइने में ने परपेंडिकुलर डा दीवठीड वन के तू-3 अब फिर कितनी है इस तो वन टू-3-4-5-6 ओके इतना कर लिए अमेने काम आप देखी यह काम यह वाली तुम भी कर सकते हो ठीक है तो अब देखिए आप एंपर सबसे पहले हम क्या करेंगे इस वाले को देखेंगे तो इहां पर कितनी है दोटेट दिगोबान तो त्री फोर फाइब सिक्स तो मेरे पास कितना है सिक्स है ठीक हो गया सिक्स अब देखिए आप यह वाली वैलू है इन्हें आपस में क्या करेंगे जोड देंगे मर्ज करतेंगे ठीक है तो कैसे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा 來でも for folklore इंद्ध कितनी एक दो तीन चार पांच साथ दस ग्यारा यह इदर की रहे विखिर रहे है इसोग wizard है तो बहुत कितनी जिख तो ठीखे आखे लिए कर रहा है हम तो हम क्या करेंगेगे 24 और 24 की क्या लेख़ेंगे चार ठीखे दो बच्ची मेरे पास कितनी थी तो दो मेरे पास बच्ची वेलू इतनी अब देखिए तू मेरे पास पाची थी अब यहां पर आई एक दो ती जर और चे एक दो ती 24 और दो कितने हुए 24 और दो 26 26 हुए मेरे पास है ठीक अब जिए एक मिनिट थोड़ा सा डाउट है हमें ठीक है जब हम डिवाइड वाली बताएंगे तो उसमें इसके बार में डिसक्स्टिन करते हैं ठीक है अलकाफ्ल का डाउट है उसे हम क्लियर कर लेंगे उसके बाद जब हम शुरू करेंगे डिवाइड वाला सॉटकट विदी तो इसे भी हम आपको क्लियर करके बताएंगे ठीक है चलो चलते हैं फिर बाई बाई